हलो अरिवन वेलकम टू जेट केमस्टी भाई के एवी इस्टुनेंट्स आज हम फाइनली बात करेंगे कि ओफिशली कौन-कौन से डॉक्युमेंट है जो रिक्वाइड है आप लोगों के एक्जाम के लिए नहीं काउंसलिंग के टाइम आप लोगों को कौन-कौन से डॉक्युमेंट की रिक्वाइमेंट होगी तो बिना टाइम वेस के स्टार्ट करतीता आज का ये वीडियो ये पूरी की पूरी जेट बुकलेट है ओफिशली आप लोग खुद भी डाउनलोड कर सकते हैं जेट की ओफिशल वेबसाइट पे जाके और पूरा का पूरा इसे पढ़ सकते हैं तो देखें मैं आप लोगों को बता दूँ फाइनली कौन-कौन से डॉक्युमेंट है वो रिक्वाइड है तो देखें हमें चलना है थोड़ा नीचे की तरफ आप लोगों को किसी के भी वीडियो देखने की जौरत नहीं आप लोगों खुद भी से चेक कर सकते हैं सब कुछ बताया गया है कि कितनी सीट है और ये भी बताया गया है साथ में कि आप लोगों की फीस कितनी लगेगी जब अपन ओनलाइन काउंसलिंग करवाएंगे तो कितनी फीस लगेगी सारा सब कुछ इस बुकलेट में दिया गया है तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हमें रिपोर्टिंग करवानी होगी तो कौन-कौन से हमें डॉक्यूमेंट चाहिए होगी अगर ये एक भी डॉक्यूमेंट मिस होता है तो वहाँ से आप लोग आउट हो चाते हैं या आप लोग अच्छे से जानते हैं तो हम जब हम लोग यूटूबर जब बिना किसी फैक्ट के वीडियो बनाते हैं तो हम लोग यूँ ही बोल देते हैं कि यह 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 डोक्यूमेंट चाहिए लेकिन आज हम फाइनली फैक्ट पर बात कर रहे हैं और देख रहे हैं कि ओनली यही डोक्यूमेंट चाहिए क्योंकि जेट बुकलेट में लिखा हुआ है और यह एक ओफिशियल साइट है आप लोग खुद जानते हैं अब यह प्रमान पत्र कौन सा है आप लोग गोर करिएगा आप लोगोंने जब 12 का एक्जाम क्लियर किया था तब 12 की मार्क सीट के साथ एक सर्टिफिकर्ट आया था उसकी बात यह कर रहे हैं तो वो सर्टिफिकर्ट संभाल के रख लेना है साथ ही आप लोगों को मूल निवास प्रमान पत्र भी साथ में रखना है यानि मूल निवास आप लोगों का होना चाहिए फिर हम बात करते हैं तो आरक्षन प्रमान पत्र अगर आप OBC के हैं तो आप लोगों को अपनी केटेगरी का आरक्षन प्रमान पत्र साथ रखना है असियस्तिक हैं तो आप लोगों को आरक्षन प्रमान पत्र साथ रखना है साथ ही होता है स्वय गोसना प्रमान पत्र यह जो स्वय गोसना आई होती है स्वय गोसना प्रमान पत्र यह आप लोगों को ध्यान रखना है जिसे हम बोलते हैं, देखिए, self declaration, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, जो खुद को certify करें, इसे बोलते हैं, प्रमान पत्र, आप लोगों के पास नहीं है, तो कोई भी मित्र पे जाएंगे, तो ये आप लोगों का easily बन चाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, फि हुआ आप लोगों को बनवाना पड़ेगा, अगर नहीं है, तो आप लोग बनवा सकते हैं, साथ ही दो पासपोर्ट आकार के फोटो, फोटो तो सभी के पास होती है, सुल्क जमा रसीद, यानि जो आप लोगों ने फीज जमा कराई है, उस फीज की रसीद होनी चाहिए, नियत तिती पर संस्तान में रिपोर्ट कराना होगा, यानि ये सारे मूल दस्तावेज आप लोगों को साथ रखने हैं, और जब आप कोलेज यानि यूनिवरसिटी में पहुँचे, तो ये सारे दस्तावेज आप लोगों को रिपोर्टिंग के टाइम में काम आएंगे, अ पूरा का पूरा इस बुकलेट में बताया गया है कि किस प्रकार से क्या क्या काउंसलिंग प्रोसेस होने वाला है थेंक्यू फॉर वोट्ट